अफगानी सलवार की कटिंग ना बहुत ही ज़्यादा आसान होती है। हमको लगता है कि बहुत ज़्यादा मुश्किल होगी, लेकिन बिल्कुल सिंपल तरीके से ना आपको आज मैं कुछ टिप्स बताने वाली हूँ। बस दो तीन कटिंग और आपकी अफगानी सलवार बन के रेडी हो जाएगी। तो यहाँ पे ना मैंने कपड़ा ले लिया है, ये दो मीटर के करीब कपड़ा है, इसको मैंने डबल में रख दिया है, इस तरह से डबल कर दिया है इसको, और पूरा डबल करके ना हम इस कपड़े को फिर से डबल कर देंगे। मतलब हमने इसको फोर लेयर में रख लेना है। तो यहाँ पे जितना ये चौड़ा है मैंने इसको पूरे में रख दिया है। यहाँ पे देखिए ये आ रहा है हमारा 20 इंच, तो हमको जो मेजरमेंट लेनी है वो लेनी है 16 इंच की। अब यहाँ पे कुछ फ़र्क आपने समझने हैं। जैसे हम प्लाजो की कटिंग करते हैं तो 40 इंच की आज मैं जो फिटिंग की जो सलवार है ये बना रही हूँ, तो 40 इंच की ही अगर आप हिप साइज में अगर प्लाजो बनाते हो तो उसमें आपको 12 इंच या फिर 11 इंच तक चौड़ा रखना होता है। तो मैंने यहाँ पे ये चौड़ाई ली है 16 इंच, ठीक है। तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है, ये मैंने 16 इंच यहाँ पे ले लिया है। अब उसके बाद अब हम आ जाते हैं नीचे, तो यहाँ पे ये जो आसन है ना ये मैंने ले लिया है 12 इंच, ठीक है, साढ़े ग्यारह इंच के करीब ये मैंने आसन का निशान लगाया है, ठीक है। ये दो मेजरमेंट पहले हमने ले लिए हैं। अब हम लेंगे जो हमको एग्जैक्ट आसन की मार्किंग चाहिए वो हमारी आएगी चौदह इंच पे, ठीक है। हमको सोलह से दो इंच कम लेनी है आसन की मार्किंग, ठीक है। मतलब हमको जो सोलह इंच है ये हमारी पूरी आएगी चौड़ी, लेकिन हमको आसन जो लेना होता है ना वो दो इंच कम लेना होता है पूरी फुल सलवार से। तो यहाँ दो इंच कम मतलब चौदह इंच पे मैंने निशान लगा दिया है। और अब हम फिर से आसन की मार्किंग करेंगे साढ़े ग्यारह इंच पे, यहाँ मैंने आसन की मार्किंग कर दी है और ये मैंने एक बॉक्स बना दिया, ठीक है। अब ये आगे की ओर ला के मैंने सोलह इंच वाली लाइन के साथ मिला दिया है इसको। अब जो हमारी प्लाजो की कटिंग होती है ना वो इससे दो इंच कम होती है, ठीक है। ये पीछे की पीछे दो इंच और कम कर दोगे आप तो वो हमारी प्लाजो की कटिंग आती है। दो इंच मैंने एक्स्ट्रा रखा है, थोड़ा ढीला रखा है आपने इसको अफगानी सलवार को। तो दो इंच आपने यहाँ पे प्लाजो की फिटिंग जितनी भी आपकी है उससे आपने दो इंच एक्स्ट्रा ले लेनी है अपनी अफगानी सलवार की कटिंग के लिए कपड़ा। तो अब हमने देखिए यहाँ पे एक राउंड सा कर्व दिया है, ये आसन की शेप हमने दी है, इस तरह से ये पूरा एक राउंड सा शेप दे दिया है हमने। और ज़्यादा गहराई में इसको राउंड नहीं करना है, इसको सीधा सीधा तिरछा तिरछा ऊपर लेके जाना है आपने। और अब हम देख लेते हैं लेंथ हमको कितनी चाहिए। दो इंच हमने ऊपर की ओर कपड़ा छोड़ दिया है जो हमने फोल्ड करना है लास्टिक के लिए, और उसके नीचे हमको चाहिए चौंतीस इंच, थर्टी फोर इंच पे हम यहाँ मार्क कर देंगे। फोर्टी हिप साइज पे ये मैं थर्टी सिक्स इंच की लेंथ की सलवार बना रही हूँ, ठीक है। तो चौंतीस इंच पे ये मैंने मार्किंग कर दी है। नीचे की ओर जो पोंचा जुड़ेगा वो भी हमको बाद में जोड़ना है। अब जो हमने आसन के निशान लगाए हैं वहां से उधर का मेजरमेंट सोलह इंच है, उतना ही हमने नीचे से भी जो पोंचे के साइड हमने किया है मार्किंग वहां से भी हमको सोलह इंच लेना है और इन दोनों पॉइंट्स को आपस में मिला देना है, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ आ गया। मतलब प्लाजो से दो इंच हमने एक्स्ट्रा रखा है ऊपर से आसन, बस सिंपल सी बात को समझ जाओ। और पूरा जो चौड़ा रखा है वो सोलह इंच रखा है, ठीक है।
तो जब आप आसन की गोलाई दोगे तो वो सोलह इंच तक पहुँच जाएगा। तो यहाँ से इसकी कटिंग कर लेते हैं, बिल्कुल सिंपल है। एक आपने आसन की मार्किंग की है और दूसरी हमने सीधा नीचे जाके जो मोहरी के साइड पे हमने मार्किंग की है। बस दो मार्किंग और आपकी जो ये अपनी अफगानी सलवार है, ये रेडी हो जाएगी। बस इसको अब हम कट कर लेते हैं। यहाँ से इसको जितना हमने लेंथ रखी है उतने पे हम इसको अब कट कर लेंगे। होप करती हूँ आपको यहाँ तक ये वीडियो अच्छे से समझ आ गया होगा। तो अगर आप इससे भी ज़्यादा खुली रखना चाहते हैं ना तो एक दो इंच आप और भी ज़्यादा खुली रख सकते हैं। उससे नीचे जो आपके मतलब जो घेरा आता है ना सलवार का, अफगानी सलवार का, वो और थोड़ा सा ढीला ढीला आएगा मतलब चूनट और ज़्यादा पड़ेगी। अब देखिए इसकी चूनट हमको नीचे से भी इतनी बनानी है और ऊपर से इस तरह से जब हम लास्टिक लगाएँगे तो ऐसे हो जाएगा। तो इस तरह से ये हमारी सलवार की कटिंग होगी। तो फिलहाल ये दो मार्किंग के साथ हमारी कटिंग हो चुकी है। अब चलते हैं जो हमने मोरी बनानी है, पोंचा बनाना है, वहाँ के लिए अब हम ले लेते हैं कपड़ा। तो यहाँ पे ना हमको साढ़े छः इंच तैयार रखनी है अपना जो हमने पोंचा बनाना है, और दो इंच मतलब डेढ़ इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ मैं, जैसे कि मतलब आठ इंच में पूरा ले रही हूँ। आठ इंच में पूरा ले लूँगी और इसको यहाँ से कट कर लूँगी। ये आठ इंच है और ये फोर कपड़े मतलब फोर लेयर में कपड़ा है ये। अभी देखिए मैं इसको ओपन करूँगी, ये दो, एक पोंचे के लिए दो और दूसरे पोंचे के लिए दो हैं, ठीक है। तो अब हमको इसको दे देखिए दो ये हैं और दो ही दूसरी है। इससे क्या होगा ना कि पोंचे थोड़े थोड़े से ना मतलब अच्छे से बनेंगे। अगर आप पतला लगाओगे कपड़ा तो बहुत ज़्यादा पतला रहेगा। अब ये देखिए यहाँ पे जो बैक साइड का आसन है उसमें आपने दो इंच की पट्टी अटैच करनी है। बैक साइड का आसन आगे वाले आसन से दो इंच बड़ा होना चाहिए। तो ये मैंने एक इस तरह से ट्रायंगल शेप में पट्टी कट की है। इसको आपने सिर्फ आसन वाली साइड पे दो इंच रखना है, दूसरी साइड पे बिल्कुल नॉर्मल जो कपड़ा है उसके बराबर का रखना है, ठीक है। चलिए अभी स्टिचिंग कर लेते हैं। सबसे पहले हम आसन की स्टिचिंग कर लेंगे और ऊपर से ये जो लास्टिक डालने वाली जगह है इसको फोल्ड कर देंगे। ये दो काम सबसे पहले कर देंगे। तो बस ये मैंने जो आसन अटैच कर दिए हैं ऊपर से फोल्ड कर दिया है, इसमें अब हम लास्टिक डाल देंगे। पट्टी को कैसे अटैच करना है यहाँ पे देख लीजिए, ये पोंचा जो है ना इसमें हमने इस तरह से चूनट डालनी है। बस बड़ी बड़ी चूनट डालनी है, छोटी छोटी नहीं, बड़ी बड़ी चूनट डालेंगे इस तरह से। दोनों चूनट जो है एक दूसरे की साइड पे, सेंटर की साइड पे मुंह होने चाहिए दोनों चूनट के, दोनों साइड के। और इसके ऊपर हमने इस तरह से पट्टी अटैच करनी है। अब पट्टी ना उल्टी साइड पे अटैच करनी है और उसको फोल्ड करके सीधी साइड पे हमने लेकर आना है, ठीक है, ये याद रखना। तो या तो आप इस पट्टी के बीच में बकरम डाल दीजिए या फिर पट्टी का कपड़ा थोड़ा मोटा रखो ताकि पोंचा जो है वो अच्छा बने। तो अब हम इसको अटैच कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने इसको अटैच कर दिया है और फोल्ड भी कर दिया अंदर की तरफ। तो ये देखिए मैंने इसमें किनारी भी अटैच कर दी है। जब आप पट्टी को अंदर बाहर की ओर मतलब सीधी साइड पे फोल्ड कर रहे होगे ना, तो वहाँ पे एक इस तरह से गोटा पट्टी वाली किनारी रख के उसके ऊपर से सिलाई कर देना। बस यही चार सिलाइयाँ और दो कटिंग के लिए मार्किंग है, तो बस हमारी अफगानी सलवार बन के रेडी हो जाती है, जो बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल सलवार होती है। तो इसी के साथ जो मैंने शर्ट बनाई है उसकी मैंने अनदर वीडियो चढ़ा दी हुई है, आप वो भी जाके देख सकते हैं। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।